हेलो स्टूडेंट, नमस्ते। आपका NAMSTE ITi यूट्यूब चैनल पे वेलकम है। तो आज से आपका क्या है कि एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का आ, क्लास शुरू होने वाला है, जिसमें हम आपको बताने वाले हैं एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के अंदर क्या-क्या सिलेबस रहने वाला है। क्योंकि आ, जो 2024 में बच्चे एडमिशन कराए हैं तो कहीं ना कहीं क्या है कि सिलेबस पैटर्न चेंज हुआ है। तो आज हम इस क्लास में देखेंगे कि हमारा क्या-क्या सिलेबस है। तो आगे बढ़ते हैं। उसके पहले हम थोड़ा सा आपको नोटिफिकेशन देना चाहेंगे कि जो हमारा NAMASTE ITi यूट्यूब चैनल है या NAMASTE ITi एप्लीकेशन है, उस पर क्या है आपका कि जो आरएसी है, जो आरएसी ट्रेड के बच्चे हैं और या फिर फिटर टर्नर मशीनिस्ट के हैं, डीजल मैकेनिक के हो गए, वेल्डर के जो स्टूडेंट हो गए, ट्रैक्टर मैकेनिक के हो गए, प्लम्बर हो गया, आपका ड्राफ्टमैन हो गया, सर्वर हो गया और कारपेंटर हो गया, ठीक है। इन ट्रेड वालों के भी क्या है कि हमारे NAMASTE ITi एप्लीकेशन पे क्लास तो एक तो लाइव भी चल रहा है, दूसरा आपका क्या है कि आपका इसमें क्या होगा कि कोर्स के साथ साथ आपको क्या किया जाएगा, मॉक टेस्ट भी दिया जाएगा। सर जो भी सर पढ़ाएंगे उनके द्वारा हैंड रिटर्न होगा, पीडीएफ होगा, किस पे होगा, NAMASTE ITi एप्लीकेशन पे होगा, ठीक है। तो आ, आपका क्या होगा, आपका ए, एक तो क्या है कि जो ईडी डब्ल्यू सी एस जो है कुछ ट्रेड हैं, जैसे कि आपके हो गए आर ए सी फिटर, वेल्डर वगैरह हो गए, तो इसमें क्या है कि ईडी और डब्ल्यू सी एस ये क्या है फ्री रहेंगे, सारे कोर्स के साथ क्या है ये फ्री रहेंगे। जो मोस्टली आपके ट्रेड हैं उसमें क्या है ये डब्ल्यू सी एस और ईडी और पढ़ना होता है। तो क्या करिएगा, अगर कोई भी दिक्कत वगैरह आता है तो आपको क्या करना है, इस नंबर पे कांटेक्ट करना है seven eight double zero three six six zero two one पे, ठीक है। उसके बाद आप थोड़ा देख लेते हैं कि इनका क्या सब्जेक्ट रहने वाला है। तो जो अदर जो जिनका दो साल का, दो साल के जिनका ट्रेड है, जैसे आपके हो गए, तो उनका क्या है कि ट्रेड थ्योरी, ट्रेड थ्योरी के अंदर क्या है कि एग्जाम में कितने क्वेश्चन बन सकते हैं, आ, इसमें से आ सकते हैं ट्रेड थ्योरी में 38 क्वेश्चन आ सकते हैं। वर्कशॉप साइंस एंड कैलकुलेशन वाले जो हैं उसमें क्या होंगे आपके 6 क्वेश्चन रहेंगे, पूछे जाएंगे। इंजीनियरिंग ड्राइंग वाले जो रहेंगे उसमें भी से क्या किया जाएगा, 6 क्वेश्चन पूछा जाएगा। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से क्या किए जाएंगे, 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। टोटल आपके 75 क्वेश्चन बनेंगे इससे, जो क्या है हर क्वेश्चन आपका क्या होगा 2 नंबर का रहेगा। तो अब 38 का क्या होगा डबल 76, 6 का डबल और 12, और ये आपके नंबर रहेंगे, मार्क्स रहेंगे, ठीक है, जो कितना होंगे टोटल 150 नंबर के। तो जो आ, जो ट्रेड हैं, जैसे कि जो 2 साल के जिनको आ, जिनका 2 साल का ट्रेड है उनको क्या है ये आपका 4 सब्जेक्ट रहेगा। एक तो उनका रहेगा अगर किसी भी ट्रेड से हैं तो उनको क्या है ट्रेड थ्योरी का एग्जाम तो देना ही देना है, सीबीटी एग्जाम, ठीक है। फिर उनको क्या पढ़ना होगा, वर्कशॉप साइंस एंड कैलकुलेशन के बारे में भी पढ़ना होगा, इंजीनियरिंग ड्राइंग के बारे में, ठीक है।
तो ये क्या है, वर्कशॉप साइंस जो कैलकुलेशन रहेगा ये क्या होगा, हमारे जो जायसवाल सर हैं उनके द्वारा पढ़ाया जाएगा। और इंजीनियरिंग ड्राइंग ये भी आपको सर पढ़ाएंगे। उसके बाद एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल मेरे द्वारा पढ़ाया जाएगा। इससे अभी आपको जो भी होगा ना, आप जो भी ट्रेड लेते हैं उसमें आपको क्या किया जाएगा, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का कोर्स फ्री में उसके अंदर ही आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये चार सब्जेक्ट रहने वाले हैं, ठीक है। बाकी जो आ, आ, जैसे कि कोपा हो गया, कोपा ट्रेड के बच्चे हैं उनको क्या करना है, सिर्फ ट्रेड थ्योरी और क्या करना है, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल पढ़ना है, ठीक है। फिर ये आप लोगों को बता ही दिया कि इतने इतने नंबर के आपके क्या किए जाएंगे, एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और एक क्वेश्चन आपका क्या होगा, दो नंबर का होगा। तो आपका कितना होगा, इन सारे चीज़ों से आपको मिला के कितना होगा, डेढ़ सौ के नंबर, डेढ़ सौ के क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। डेढ़ सौ नंबर के रहेंगे, पचहत्तर नंबर के क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। फिर आपको क्या करना है कि जो आपका NAMASTE ITI application है, इस तरीके का आपको क्या होगा, लोगो दिखेगा। आपको जाना है, अपना ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर जो भी है डालना है, पासवर्ड आपको जो बनाना है, फिर यहाँ से लॉगिन करना है, ठीक है। उसके बाद ये आपको आएगा इंटर दी, अपना मोबाइल नंबर डालना है, आपके मोबाइल पे क्या होगा, ओटीपी जाएगा। फिर वहाँ से क्या होगा, आप जो भी ट्रेड के हैं, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे देख लो डीजल मैकेनिक का हो गया, ट्रैक्टर का हो गया, हीट इंजन का हो गया, आरएसी का हो गया, अगर ड्राइवर एग्जाम के लिए है, कोपा के लिए है यहाँ पे, ठीक है। तो जो भी आपका ट्रेड है वहाँ से जाएंगे, आपको क्या करना होगा, परचेज करना होगा। फिर आपको क्या होगा, कोर्स के अंदर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगे, नोटिफिकेशन वगैरह भी आपके आ जाएंगे, ठीक है। फिर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से परचेज कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत आता है आपको कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे बताया गया है, इस कॉन्टैक्ट नंबर पे क्या करना है आपको संपर्क करना है। अगर कोई भी इशू आता है, जैसे कि आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करने में कोई इशू आता है, या फिर जैसे अदरवाइज जो भी है आपको अगर अपडेट चाहिए तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर व्हाट्सएप पे भी आप मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास जो आपका है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के अंदर, ठीक है। तो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के अंदर आपका क्या है कि फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, ये सारी चीज़ें हैं आपका, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, employability skill, introduction of employability skill पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, संवैधानिक मूल नागरिकता, मतलब कुछ हम क्या करेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पढ़ेंगे। उसमें क्या होंगे आपके आर्टिकल वगैरह आएंगे, आर्टिकल हो गया आपके, उसके बाद आपके होंगे कि अगर उसके अंदर सेक्शन वगैरह भी पढ़ा जाए, जैसे धारा वगैरह भी आता है, अगर लगता है कि नहीं इंपॉर्टेंट है एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे तो वो भी आप लोगों को मैं बताऊंगी। उसके बाद क्या है, जैसे मूल्य एवं नैतिकता के बारे में हो गया, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, उसके नीति निर्देशक तत्व हो गए। उसमें क्या है कि आपके बहुत सारे आर्टिकल है, एक आर्ट, वन आर्टिकल से लेके आपको थर्टी फाइव आर्टिकल तक समथिंग हुआ है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो वो मैं आपको बताने वाली हूँ।
फिर इसके अंदर पर्यावरण की सुरक्षा, मतलब आपको पर्यावरण की सुरक्षा के बारे में पता नहीं बताएंगे। एक्टिविटी, एक्टिविटी गेम वगैरह हो गए, जैसे गेम एक्टिविटी के मतलब कुछ एक्सप्लेन करूँगे या फिर कोई ऐसा होगा जैसे कि गेम वगैरह होंगे, उसको हम कोशिश करेंगे कि यहाँ पे रिप्रेजेंट करें, ठीक है। उससे क्या होगा, आपको थोड़ा सा आ, समझ में आएगा। फिर इससे रिलेटेड जो भी आपका क्वेश्चन बनेगा मैं आपको कराने वाली हूँ। फिर आपका आ गया इक्कीसवीं सदी के कैरियर स्किल, ठीक है। स्किल आपका क्या होता है, ठीक है, स्किल आपका क्या होता है, हम अपने आप को कैसे पहचानें, स्वयं को कैसे पहचानें, ये सारी चीज़ें हम बताने वाले हैं कि अगर आ, कोई समस्या आ जाता है, ठीक है, तो हम अपने आप को आ, उस समस्या से कैसे बाहर निकलें, मतलब अपने आप को कैसे मोटिवेट करें, ये सारी चीज़ें इसके अंदर हम पढ़ेंगे। जो भी क्वेश्चन बनेगा टॉपिक से वो आपको पढ़ाया जाएगा। फिर आपको हो गया कि इंग्लिश, इंग्लिश साक्षरता, ठीक है, इसके अंदर आप क्या क्या होगा कि बेसिक थोड़ा सा इंग्लिश बत, बताएंगे, जैसे कि आपके टेंस वगैरह हो गए और कुछ मी, मीनिंग से हो गए, आपके ट्रांसलेट कैसे करना है। फिर आपका हो गया कि आ, कैसे हम आ, अगर हम आ, कोई बुक पढ़ना है, ठीक है, तो हमें कैसे रीड करना चाहिए, कैसे उसको पढ़ना चाहिए। अगर कहीं स्टॉप है, ठीक है, कि एक पैराग्राफ हो गया, पैराग्राफ को हम कैसे एक्सप्लेन करें, कैसे उसको रीड करें, ये सारी चीज़ें आपको बताया जाएंगे। फिर आपको हो गया कि इसमें कैसे, मतलब अगर हम बोल रहे हैं, अगर हम इंग्लिश बोल रहे हैं तो हम कैसे बोलें, मतलब हमें कैसे थोड़ा सा प्रोफेशनल तरीके से बोलना है, ये सारी चीज़ें क्या होंगे, बेसिक से बेसिक क्या होगा इसके अंदर पढ़ाया जाएगा, सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ाया जाएगा आपको। उसके बाद आपका आ गया कि संचार कौशल, ठीक है, संचार कौशल कि अपने सेल्फ इंट्रोडक्शन, अगर हम कहीं जाते हैं, ठीक है, अगर हम क्लास के इंटर, मान लो कि आप iTi में एडमिशन लिया है, ठीक है, अब आपको iTi में एडमिशन लिया है तो ऐसा होगा आपके साथ कि हाँ चलो अपना इंट्रोडक्शन दो, सेल्फ इंट्रोडक्शन कैसे देना, मतलब सेल्फ इंट्रोडक्शन के बारे में बताएंगे कि हमें कैसे देना होगा। आपको मोस्टली अगर सेल्फ इंट्रोडक्शन देना है तो क्या होना चाहिए, चार से पाँच लाइन का होना चाहिए, उसमें ये नहीं कि पूरा एकदम दो तीन पेज का आप इंट्रोडक्शन दे दो। तो सेल्फ इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। और क्या करना होगा आपको, टीम वर्क, ठीक है, आपका क्या होगा कि टीम वर्क, अगर हमें टीम वर्क में दे दिया गया काम, ठीक है, टीम वर्क में कैसे काम दे दिया कि आप आप iTi कर ही रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको प्रैक्टिकल फाइल वगैरह बनाना होगा। और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल है तो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के अंदर भी ऐसे होता है, अगर मान लो कि आपका ट्रेड थ्योरी है, ट्रेड थ्योरी के अंदर आपका प्रैक्टिकल होना ही होना है, ठीक है, प्रैक्टिकल होना, आप मान लो कि आप कोपा ट्रेड के हो आप, ठीक है, कोपा ट्रेड के हैं आप, तो एक तो आपका ट्रेड से रिलेटेड आपका क्या होगा, सीवीटी एग्जाम होगा, और एक आपका एम्प्लॉयबिलिटी स्किल मतलब ईएस, इससे भी क्या होंगे आपके सीवीटी एग्जाम होंगे, और क्या होंगे इससे आपके प्रैक्टिकल होंगे।
तो ज़रूरी थोड़ी है कि आपका ये अगर कंप्यूटर आपका ट्रेड है तो इसी से रिलेटेड आपको प्रैक्टिकल में पूछा जाए। हो सकता है कि ईएस है, ईएस में आपको बोल दे कि हाँ, चलो ग्रुप डिस्कशन करो, अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन दे दो या फिर रिज्यूम बनाना बता दो, ऐसे हो सकते हैं आपके प्रैक्टिकल में आ सकता है क्योंकि आपका दोनों सिलेबस के अंदर है, ठीक है। फिर आपका आ गया कि आवश्यक डिजिटल स्किल। आवश्यक डिजिटल स्किल के मतलब क्या हो गया कि हम इसमें क्या करेंगे, कंप्यूटर के बारे में भी पढ़ेंगे। अब कंप्यूटर के बारे में इस ईएस के अंदर क्यों पढ़ेंगे, क्योंकि क्या है कि आपको इसमें क्या है कि प्रैक्टिकल वर्क भी करना है, इसमें आपको फाइल भी बनाना है। फाइल बनाना है तो कहीं ना कहीं आपको एम एस पावर पॉइंट के अंदर या फिर एम एस एक्सेल का या फिर एम एस वर्ड का आपको ज़रूरत पड़ेगा ही पड़ेगा। क्यों पड़ेगा? क्योंकि आप फाइल बना रहे हो तो आपको वो आपको हैंड रिटन नहीं बनाना होगा, कहीं ना कहीं क्या करना होगा, एक प्रोजेक्ट की तरह बनाना होगा कि आप क्या करो कि पहले उस पर आप पीसी पे बनाओ, उसके बाद क्या करो उसको सेव करो, फिर प्रिंट आउट निकाल के आप क्या करो उसको फाइल के अंदर ऐड करो। एक प्रोफेशनल तरीके से क्या करना होगा, फाइल को बनाना होगा। जब भी आपका एग्जाम पास में आएगा ना, फाइल वगैरह बनाने की बात आएगी तो क्या होगा वो हम आपको बताएंगे कि कैसे आपको बनाना है फाइल वगैरह, कंप्यूटर जो आपका कोपा ट्रेड है तो हमें आ, वो आपको टॉपिक मिलेगा, कैसे हम उसको बनाएं, कैसे उसका फाइल कवर लगाएं, क्या क्या चीज़ें करना है, वो सारी चीज़ें हम आपको एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। तो इसके अंदर आपको क्या करेंगे, बेसिक कंप्यूटर के बारे में भी पढ़ाया जाएगा। फिर आपका आ गया कि आपका विविधता और समावेशन, ठीक है, विविधता और समावेशन। तो इसमें आपको क्या करना होगा कि भेदभाव, जैसे कि हम क्लास के अंदर बैठे हैं, ठीक है, क्लास के अंदर या लैब के अंदर जहाँ पे भी आप बैठे हो, आपके साथ बहुत सारे स्टूडेंट हैं और स्टूडेंट क्या है कि आप ज़रूरी नहीं है कि सारे एक ही कैटेगरी के बैठे हों, अलग अलग कैटेगरी के भी बैठे होंगे। हो सकता है कि कुछ आपके क्या हों कि जनरल कैटेगरी के हों, कुछ हो सकता है कि ओबीसी के हों, हो सकता है कि आपके एस टी एस सी के भी हों, ठीक है। और भी क्या हो सकता है, हो सकता है कि उसमें कुछ आपके ऐसे स्टूडेंट हैं कि जो आ, आते हैं अदर कैटेगरी के अंदर, तो आपको क्या होता है कि नहीं आ, आपको कैसे मिल के रहना है, भेदभाव नहीं करना है, ये सारी चीज़ भी मतलब जो भी आपके आ, दिन दिनचर्या में होता है, जो आपके डेली रूटीन में होता है, यही सारी चीज़ें क्या हैं आपके एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के अंदर है। बस उसको कैसे समझना है, कैसे पढ़ना है, उसको क्या करना है आपको यहाँ पे समझना होगा, ठीक है। फिर आपका आ गया कि वित्तीय साक्षरता, ठीक है, आपको कुछ ऑनलाइन के बारे में बताया जाएगा। ऑनलाइन का मतलब कि कैसे हम क्या करते हैं ऑनलाइन, मतलब कैसे हम आ, हमें अगर मान लो कि हमने iTi कर लिया है, तब हमें क्या करना है कि हमें कहीं ना कहीं जॉब, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको जॉब की नीड होगी, तब वो कैसे करें, मतलब उनका कोई कांटेक्ट नहीं है, तो ऑनलाइन कैसे खोजें, वो सारी चीज़ें उस आ, कुछ एप्लीकेशन के बारे में बताया जाएगा, उसको कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे उस पर रिज्यूम डालना है, कैसे डॉक्यूमेंट डालना है, कुछ कुछ जैसे कि आपका अपना जॉब हो गया, ये बहुत सारे एप्लीकेशन हैं जिसमें क्या कर सकते हो आप घर बैठे ही क्या कर सकते हो, होम फॉर जॉब खोज सकते हो, या फिर आपको जिस लाइन में जाना है ना वहाँ पे आप वैसा रिज्यूम बना के अपलोड कर सकते हो, वहाँ से आपको क्या हो सकता है, कॉन्टैक्ट हो सकते हैं या फिर आप खुद कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है, इसके बारे में भी आपको बताया जाएगा। फिर आपका आगे उद्यमिता कौशल, ठीक है, मार्केटिंग स्किल, ग्राहक की ज़रूरतें, ठीक है, आप कैसे, अगर मान लो कि आपको किसी शॉप पे जाना है या फिर आपको मान लिया कि आपने इलेक्ट्रीशियन ट्रेड किया है, इलेक्ट्रीशियन से क्या किया है, आई I T I किया है, तो आपके पास कहीं ना कहीं बेसिक चीज़ें आपको मालूम हो गया। अब क्या करना है कि आप जॉब कहीं और जाके नहीं करना चाहते, आपका खुद को क्या करना चाहते हो, बिजनेस खोलना चाहते हो, या आप मान के चलो कोपा के स्टूडेंट हो, कोपा के स्टूडेंट हैं, तो आपको बेसिक कंप्यूटर के बारे में पता हो गया। इसमें क्या है, बेसिक कंप्यूटर तो है नहीं, आपको कहीं ना कहीं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी पढ़ना है, तो आपको कुछ कुछ सॉफ्टवेयर के बारे में भी पता चल गया है, ठीक है। तो आप क्या करना चाहते हैं कि आप कहीं और जॉब नहीं करके आप चाहते हैं, आप लड़के हैं, मेल हैं, तो आप चाहते हैं कि हम खुद का ही बिजनेस शुरू कर दें, तो वो क्या करना चाहिए कि अब उनको कहीं ना कहीं आना चाहिए ना कि हम कस्टमर से कैसे डील करें, कस्टमर कस्टमर से कैसे हम बातें करें, ये सारी चीज़ें क्या किए जाएंगे इसके अंदर बताए जाएंगे कि आपको कैसे कैसे बातचीत करना चाहिए, कैसे कस्टमर से डील करना चाहिए। फिर आ गया आपका कैरियर विकास एवं लक्ष्य निर्धारिता निर्धारण, ठीक है, जॉब तथा कैरियर, निजी जीवन में और पेशेवर जीवन, रुचियां एवं क्षमताएं, कैरियर पथ, जॉब मार्केटिंग में रिसर्च, ठीक है, जॉब मार्केटिंग में रिसर्च। अब वही बात आ गया कि आप मान लो कि iTi कंप्लीट कर लिए, ठीक है, iTi आपने कंप्लीट किया, अब क्या करना है कि आपको जॉब की नीड है, ठीक है, आपको जॉब की क्या है, नीड है, तो आप क्या करेंगे, जॉब की नीड है, आपके पास कोई अभी आ, कोई कांटेक्ट नहीं है जिससे क्या कर सकते हो आप, कांटेक्ट कर सकते हो कि नहीं हमें ये जॉब वगैरह खोज के दो। तो इस पर क्या किया जाएगा, आपको मैं बताऊंगी कि हाँ आपको कौन कौन सा ऐसा एप्लीकेशन है जो आपके लिए बेनिफिट है, अच्छा है, और इससे आप क्या कर सकते हो, मतलब आपको इस एप्लीकेशन डाउनलोड करने से या इस पर रिज्यूम डालने से, डॉक्यूमेंट डालने से आपको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। तो कुछ कुछ मैं ऐसे एप्लीकेशन बताऊंगी जहां पे आप क्या कर सकते हो, ईजिली जॉब के बारे में सर्च कर सकते हैं, ईजिली जॉब के बारे में सर्च कर सकते हैं, और वो अच्छा है, आपको वहाँ तक आप प्राइवेट जॉब वगैरह भी कर सकते हैं, अच्छा रहेगा वो आपके लिए एप्लीकेशन। तो वो कैसे डाउनलोड करना है, कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे उस पर अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, रिज्यूम कैसे अपलोड करना है, वहाँ से कॉन्टैक्ट नंबर कैसे लेना है, या फिर अपना कॉन्टैक्ट नंबर कैसे शेयर करना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगी कि कैसे जॉब मार्केट के बारे में रिसर्च वगैरह करना है, ठीक है। फिर आपका आ गया कि ग्राहक संपर्क सेवा। अब वही बात आ गया कि हम क्या करें कि आ, अब हमको क्या करना है कि हम खुद का बिजनेस खोलना चाहते हैं, मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया है, खुद का अगर बिजनेस खोलना चाहते हैं किसी भी ट्रेड से हो, आप चाहते हैं कि नहीं मुझे कहीं और नहीं जाना, हमें सेल्फ क्या करना है कि अपना यहीं रह के जहाँ पे भी आप हो हमें यहीं रह के अपना खुद का करना है और हमें उसी में क्या करना है, आगे बढ़ना है। तो अगर आप मान लो कि आपके पास सारी नॉलेज है, ठीक है, आपको बात करने का ही तरीका नहीं आ रहा है, ठीक है, आप जो भी कस्टमर आ रहा है आप उससे रूडली बात कर रहे हो, आप उसके साथ अच्छे से पेश नहीं आ रहे हो, ठीक है, आपके सारा का सारा नॉलेज वहीं पे धरा रह जाएगा, क्योंकि जब आपके पास ही कस्टमर नहीं आएगा तो आप क्या आ, बेचोगे या फिर क्या डील करोगे उनसे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं वो क्वालिटी होना चाहिए आपके अंदर कि हम कैसे उनको अपने तरफ आकर्षित करते हैं, ठीक है, कैसे उनसे बातें करते हैं, कैसे हमें उनसे डील करना चाहिए, कैसे वो हमारे प्रोडक्ट को खरीदें या फिर हम कैसे उनको बेचें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या किया जाएगा इसके अंदर बताया जाएगा और उस, उससे जो भी एक्टिविटी कॉर्नर बनेगा इमेज के द्वारा हम क्या करेंगे यहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे। जो भी क्वेश्चन बनेगा आपका उसमें आपका एमसीक्यू क्वेश्चन मैं कराती रहूँगी बीच बीच में। बाकी आपका जब एग्जाम आएगा तो उस टाइम भी आपका क्या रहेगा, कंटिन्यू चलता रहेगा, ताकि आपके जो भी एग्जाम में क्वेश्चन अब बने वो आप लोगों का इसमें से आ, आए, ठीक है। ऐसा ही मैं आपके सामने क्या करूँगी, क्वेश्चन लेके आऊँगी। फिर आ गया आपका जॉब अप्रेंटिसशिप के लिए तैयारी करें, कैसे करें, मतलब कैसे हम तैयारी करें। अगर मान लो कि आपने आ, कोई भी कोर्स किया है, ठीक है, कोई भी कोर्स किया है तो कहीं ना कहीं आपको जाना है, बाहर निकलना है, जॉब करना है, बिजनेस करना है, कुछ भी करना है, आपको करना ही करना है, या फिर गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना है। अब बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो iTi के बाद क्या करेंगे, अप्रेंटिसशिप करेंगे। अप्रेंटिसशिप में यही सिखाया जाता है कि आपको वर्क कैसे करना है। हाँ, यही है कि आपका अप्रेंटिसशिप में क्या है कि आपको जॉब के साथ साथ, अप्रेंटिसशिप के साथ साथ आपको क्या किया जाता है, वर्क के साथ, स्किल के साथ साथ आपको क्या किया जाता है, सैलरी पैकेज भी दिया जाता है, ठीक है। तो आप कैसे इंटरव्यू, मतलब अपने कैसे रिज्यूम बनाएं, रिज्यूम कहीं ना कहीं अगर आप जा रहे हो कहीं पे भी, मान लो कि आपने घर बैठे ही क्या किया, ऑनलाइन जॉब देख लिया। अब ऑनलाइन जॉब देख लिया तो आपको क्या करना होगा कि सब ऐसे ही थोड़ी आप चले जाओगे उठ के कि नहीं हम, आ, हमें क्या हो गया कि वहाँ पे अपलोड कर दिया मैंने डॉक्यूमेंट, सब कुछ अपलोड कर दिया, मान लो वहाँ से कॉल आ गया आपको जाना है, तो आप ऐसे ही अपने डॉक्यूमेंट लेके नहीं जा, जा सकते हैं ना कि, कि हम ऐसे डॉक्यूमेंट लेके जाएंगे हमें क्या होगा वहाँ पे मिल जाएगा। वहाँ पे भी क्या होगा, थोड़ा सा प्रोफेशनल तरीका देखा जाएगा कि आप क्या, क्या पहने हो, कैसे चल रहे हो, किस तरीके से बातें कर रहे हो, ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, रिज्यूम। रिज्यूम आपको क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आपको रिज्यूम बनाना सबसे पहले आना चाहिए। आपको बताया जाएगा जब इसके अंदर कंप्यूटर पढ़ाएंगे ना, हम आपको कंप्यूटर के बारे में पढ़ाएंगे तो हम बताएंगे कि कैसे आपको रिज्यूम बनाना है, कैसे उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करना है, कैसे सेव करना है, कैसे अगर उस फाइल को नाम चेंज करना है तो कैसे चेंज करेंगे, उसमें फ़ोटो कैसे लगाएंगे, ये सारी चीज़ें आपको बताया जाएगा।
तो आपको इसमें रिज्यूम वगैरह बनाने के लिए बताया जाएगा। उसके बाद इंटरव्यू, इंटरव्यू में हमें कैसे ड्रेस पहनना चाहिए, मेल को कैसे पहनना चाहिए, फीमेल को कैसे पहनना चाहिए, जितना हो सकेगा हमसे उतना क्या करेंगे आप लोगों के सामने एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे, बताने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये आपका रहा, ये आपका क्या है टोटल आपके कितने चैप्टर हैं, बारह चैप्टर हैं। आराम से पढ़ पढ़ेंगे इसको, अच्छे से समझेंगे और क्वेश्चन आंसर भी सॉल्व करते जाएंगे। एक्टिविटी अगर जो भी हमसे बनेगा वो ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या करेंगे, एक्टिविटी के एक्टिविटी के ज़रिए हम क्या करेंगे आपको समझाने की कोशिश करेंगे। बाकी जो भी दिक्कत आएगा कि हाँ कि नहीं मैम हमें ऐसा थोड़ा सा अलग तरीके से पढ़ाया जाए, चाहे जैसे भी पढ़ाया जाए कि थोड़ा सा और इसमें इंक्रीज़ करना चाहिए। इंक्रीज़ का मतलब कि आ, हमारा कुछ टॉपिक है उसके बारे में और एक्सप्लेन करिए, तो वो सारी चीज़ें आपको बताया जाएगा। बाकी आपको यह फैसिलिटी दिया गया है कि हमारा क्या है कि ये कॉन्टैक्ट नंबर है seven eight double zero three six six zero two one. जो भी प्रॉब्लम वगैरह होता है या फिर एप्लीकेशन से कोई प्रॉब्लम होता है, कोई इशू आता है या फिर नहीं चलता है, तो आप क्या करिएगा कॉन्टैक्ट करिएगा या फिर व्हाट्सएप पे मैसेज ड्रॉप करिएगा। बाकी जो iTi वाले बच्चे हैं, जो iTi कोपा ट्रेड से कर रहे हैं, कोपा ट्रेड का मतलब कि जो कंप्यूटर से हैं, ठीक है, जो एडमिशन लिए हैं 2024 में, तो बाकी इनका यूट्यूब पे भी क्लास चलेंगे, लेकिन अगर नोट्स वगैरह चाहिए, टेस्ट सीरीज चाहिए, पीडीएफ चाहिए, तो उनको क्या करना होगा, NAMASTE ITI YouTube, NAMASTE ITI application को डाउनलोड करना होगा। उसमें क्या होगा, उसमें क्या क्या आपको फिक्सर फीचर मिलेंगे, एक तो आपको वीडियो क्लास मिलेगा, क्लास नोट्स मिलेगा, पीडीएफ मिलेगा, मॉक टेस्ट मिलेगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें फैसिलिटी दी जाएंगी। साथ ही में 399 के अंदर ही आपको क्या किया जाएगा, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का भी कोर्स प्रोवाइड किया जाएगा, जिसमें आपको भी, उसमें भी क्या होगा, आपको video class, class notes, PDF और मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो आप क्या करिए कि अभी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और जो भी आपके क्लासेज है उसको अटेंड करिएगा। साथ ही में क्या करिएगा, आप नोट्स बनाइए। सबसे पहले आपको क्या है कि अगर आगे आपको जिस किसी की चीज़ के बारे में पढ़ना होता है तो आपको क्या होगा, होता है कि सिलेबस के बारे में हम पहले जानना होता है। तो सिलेबस आपको बता दिया, इसी के अकॉर्डिंग आपके क्या होंगे, क्लास चलेंगे। बाकी आपके कंटिन्यू क्या होंगे, यूट्यूब पे आपके क्लास आपको मिलते रहेंगे, आप पढ़ते रहिएगा, नोट्स बनाते रहिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप अच्छे से इसको सिलेबस को देखिए और इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। नहीं भी नोट करते हैं फिर भी आपको क्या करना होगा, इसको ध्यान में रखना होगा कि हमारे पास ये ये हमें ये ये टॉपिक पढ़ना है, ठीक है।